नमस्कार, मैं स्वीटी और आप देख रहे हैं the HD News. नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा 26 फरवरी से शुरू होनी है और इस परीक्षा में जो बच्चे, जो शिक्षक उत्तीर्ण होंगे उन्हें विशेष शिक्षक माना जाएगा और जो विशेष शिक्षक होंगे उन्हें उत्तीर्ण होने के बाद शहरी क्षेत्रों में मेधा सूची के आधार पर पदस्थापित किया जाएगा। इसको लेकर बिहार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने सभी जिलाधिकारी और पदाधिकारियों को लेटर के द्वारा कहा गया है कि सभी जिलाधिकारियों को पत्र लिखा है कि के पाठक की ओर से जिलाधिकारी को लिखा गया है कि पत्र में कि शहरी क्षेत्र के स्कूलों के शिक्षकों और उनके रिक्त पदों का आकलन कर पूरी सूची 29 फरवरी तक हर हाल में उपलब्ध करा दे। इस बीच छात्रों की संख्या के अनुपात में शिक्षकों को राशनलाइजेशन भी कर लें। यह भी ध्यान में रखें कि हर स्कूल में किसी भी विषय का कम से कम एक शिक्षक अनिवार्य रूप से रहें। बता दें कि सक्षमता परीक्षा देने वाले नियोजित शिक्षकों की संख्या करीब साढ़े तीन लाख है। वहीं दूसरी ओर बिहार लोक सेवा आयोग के माध्यम से तीसरे चरण में करीब सत्तासी हजार पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति होगी। इसमें प्राथमिक से लेकर उच्च माध्यमिक शिक्षक के पद शामिल होंगे। शिक्षा विभाग जल्द ही विषय और कक्षावार पदों की सूची आयोग को भेजेगा। विभाग की ओर से पदों की गणन की तैयारी अंतिम चरण में है। पहले और दूसरे चरण में नियुक्त रहे गए पदों को भी इसमें जोड़ा जाएगा। ऐसे में बता दें कि जिस तरीके से के के पाठक ने सभी जिला अधिकारी और पदाधिकारियों को लेटर के जरिए बता दिया है कि जिस तरीके से जो शिक्षक विशेष शिक्षक होंगे, जो उत्तीर्ण होंगे, करीब तीन लाख से अधिक शिक्षक नियोजित शिक्षक हैं जिन्हें राज्यकर्मी का दर्जा मिलेगा। जब तो बता दें कि जिस तरीके से बिहार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने लेटर के जरिए सभी जिलाधिकारी और पदाधिकारियों को कहा है कि जितने भी जो नियोजित शिक्षक हैं उन्हें उनकी जो सक्षमता परीक्षा है वो छब्बीस फरवरी से शुरू होगी और जो शिक्षक उत्तीर्ण होंगे वो विशेष शिक्षक माने जाएंगे। विशेष शिक्षक जो होंगे उन्हें सभी जो शहरी क्षेत्र है वहाँ पे मेधा सूची के आधार पर पदस्थापित किया जाएगा और जहाँ भी जितना ज़्यादा बच्चा है उसके हिसाब से शिक्षकों की आवंट स्कूलों को आवंटित किया जाएगा। और ऐसे ही जिस तरीके से लगातार जो है नियोजित शिक्षकों का जो धरना प्रदर्शन है उसको लेकर भी के के पाठक ने बीते दिन चेतावनी दे दी थी कि जिस तरीके से जो शिक्षक हैं वो धरना प्रदर्शन करते हैं तो उन पर बड़ी कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि जिस तरीके से जो शिक्षक हैं उनकी मांग है कि हम लोग सक्षमता परीक्षा नहीं देंगे, हम लोग बिना शर्त के ही हम लोगों को राज्यकर्मी का दर्जा मिले। लेकिन इसके बावजूद भी जो के के पाठक हैं वो कहीं ना कहीं छब्बीस फरवरी को ऐलान कर दिए हैं कि एग्जाम होगा, सक्षमता परीक्षा देनी होगी, तभी उन्हें विशेष शिक्षक माना जाएगा और जो विशेष शिक्षक होंगे उन्हें मेधा सूची के आधार पर सभी शहरी क्षेत्रों में पदस्थापित किया जाएगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें the HD News. धन्यवाद।